गुड मॉनिंग दियर स्टुडेंट्स इन अबर प्रीविएस वीडियो वी हाँ तेकन इन्फर्मेशन अबाओ ताइम और देट अट तुडेए वीडियो में हमने टाइम और देट के बारे में जानकारी लिए है और आज हमें मैथ के निव लेशन को थर्टीन नमबर के और लेशन का नाम है मेजरमेट तुडेंट आपको मैथ की वर्बूख निकाल कर पेज नंबर 162 निकालना है और देखना है जैसे कि देखो बच्चो फस्ट अफ आपन हमारे लेशन का नाम है मेजरमेट्स अभी मेजरमेट्स के से कहा जाता है जैसे कि मेजरमेंट means to measure some object by its shape, size और capacity जैसे कि देखो बच्छो measurement का मतलब होता है किसी वस्तुक का shape, size और capacity से जिसे हम measure करते हैं, count करते हैं, गिनते हैं तो उसे कहिते हैं measurements and हमारे lesson का नाम है बच्छो measurement इस lesson में हमें measurements के अलग-अलग units जानने हैं जैसे कि देखो बच्छो सबसे पहले यहाँ पर दिया है measuring length, जैसे कि length को measure करने के लिए कौन सा unit इस्तिमाल किया जाता है, यहाँ में देखना है, जैसे कि देखो बच्छो we can measure the length, we can measure the length of object by using our body part, जैसे कि देखो बच्छो कुछ यहाँ पर हमारे body parts दिये हैं, उस own body parts की मदद से यहाँ पर length को जैसे कि देखो बच्छो पहला है यहाँ पर body parts दिया है, hand, hand span, जैसे कि a hand span किसे कहते है, the maximum distance between the tips of thumb and little finger, जैसे कि देखो बच्छो यहाँ पर little finger और thumb के बीच में जो अंतर होता है, उससे अगर हम length को count करते हैं, तो उससे कहते है hand span, then second यहाँ पर body parts दिया है, a qubit, अभी a qubit मतलब एक गज की दूरी जिसे हम कहते हैं, जैसे कि जो एक हाथ की दूरी होती है, उससे कहते है a qubit, जैसे कि आप table का length जो है, वहाथ से ले सकते हो, hand से ले सकते हो, या qubit से ले सकते हो, okay dear students, then तीसरा body parts दिया है, यहाँ पर foot, या a foot span, अभी foot span किसे कहते हैं, जैसे कि अगर किसी place का distance, अगर हम foot से बताते हैं, मतलब इतनी foot दूर है, इतनी foot दूर है, ऐसे अगर बोलते हैं, तो उससे कहते है a foot span, मतलब यह foot की मदद से, यह हम length को measure करते हैं, इसलिए यहाँ पर इसी कहा गया है foot span, देन दिया है a place, अभी देखो बच्चों, यहाँ पर, आपके दो पैरों के बीच में, जो length रहती हैं, और उससे जब, किसी place का distance, जब हम count करते हैं, measure करते हैं, तो उससे कहते है a place, इस प् length को कैसे measure किया जा सकता है, यहाँ आपने देखा है, इस students देखो, we use a hand span, a qubit, a foot span, a pace to measure the length, जैसे कि अभी महीने आपको बाता आया था, hand span, qubit और foot span, और pace से length को कैसे measure किया जा सकता है, but these units are not accurate, because we all have different size of hands and feet, जैसे कि देखो बच्चों, यहाँ पर accurate measurement नहीं है, क्यों नहीं ह क्योंकि हमारे हाथ और पेर, जैसे कि अगर आप छोटे बच्चे का हाथ और पेर देखते हो, तो उसकी length कम हो सकती है, और जब कोई बड़ा विक्ती होता है, तो उसके पेर और हाथ की जो दूरी है length है, वहाँ कम ज्यादा हो सकती है, इसलिए यहाँ जो measurement है, यह accurate नहीं है यहाँ उसको अन्दाजिव अगरा बोल सकते हैं, जैसे कि टेबल का जो measurement है, वहाँ जैसे कि एक, दो तीन हाथ length है उसकी है, इसे हम बोल सकते हैं, लेकिन यह accurate measurement नहीं है, बिकॉज जैसे कि सब के हाथ पेरों की जो length होती है, वहाँ कम ज्यादा होती है, ओके देर स्टुद यूनिट की यहाँ पर जरूरी होती है, इसके लिए आवश्यक है, वही measure length in meters and centimeters, जैसे कि length को meter और centimeter में measure किया जाता है, मतलब अगर आपको पूछा जाता है कि length का standard unit कोन सा है, तो length का standard unit है meters and centimeter, जैसे कि यहाँ दो standard units length को count करने के लिए use किया जाते है, then we use a meters, we use a meter stick or a ruler to measure the length, जैसे कि यहाँ पर length को अगर आपको measure करना है standard unit में, तो यहाँ पर meter stick का use किया जाता है, यह आपकी जो ruler होती है, उस ruler का use किया जाता है length count करने के लिए, okay dear students, और length का standard unit meters और centimeter से, यहाँ आपको बात ध्यान में रखनी है, जैसे कि centimeter जो concept है, उसके बारे में अभी हम यह जानकारी लिनी है, जैसे कि small lengths are measured in centimeter, अगर length कम होती है, तो उसको centimeter में measure किया जाता है, and centimeter is written as cm, जैसे कि centimeter का short form है cm, okay dear students, यहाँ बात आपको ध्यान में रखनी है, अगर small length को अगर आपको measure करना है, तो उसे आप centimeter में measure कर सकते हो, और centimeter standard unit है, length का standard unit है, length को count करने का measure करने का centimeter standard unit है, और जब length small होती है, तब centimeter का use किया जाता है, and centimeter को short form में cm, ऐसे लिखा जाता है, okay dear students, then a ruler has centimeter marks on one side, जैसे कि देखो बच्चो, यहाँ पर आपको, आपकी जो scale है, जिसे हम ruler कहते है, उसकी एक साइड पर centimeters होते है, और नीचे की साइड पर inch दिये होते है, यहाँ पर centimeter जो है, उससे हम, यह scale से हम centimeter जो है, वह measure कर सकते है, अगर आपको किसी things का length लेना होता है, तो हम इस ruler के मात्यम से, यह centimeter मतलब जो map जो है, वह हम ले सकते है, okay dear students, then students, length का standard unit दूसरा है, meter, और meter का spelling है, M-E-T-R-E meter, जैसे कि देखो बच्छो, bigger lengths are measured in meters and we have used a measuring tape for this, meter is written as Y-M, जैसे कि देखो बच्छो, एगर length जादा होती है, दूरी जादा होती है, तो वह measure करने के लिए, नापने के लिए, meter का use किया जाता है, यह बात आपको ध्यान में रखनी है, और length जब कम होती है, तब centimeter का use किया जाता then meter is written as Y-M, जैसे कि meter को Y-M इस symbol में indicate करते है, या उसका short form है Y-M, ऐसे लिखा जाता है, और एक बात आपको ध्यान में रखनी है, one meter equal to 100 centimeter, मतलब एक meter में sumber centimeter होते है, okay dear students, one meter equal to 100 centimeter, 100 centimeter, okay dear students, then जैसे कि देखो बच्छो यहाँ पर एक suitcase दी है, और उस suitcase की यहाँ पर जो length है, वहाए 18 centimeter है, because जैसे कि देखो यहाँ पर यह चीज या things छोटी होने के कारण, इसको हम centimeter में measure कर सके, लेकिन यहाँ पर देखो बच्छो एक car का picture दिया है, और car को हम centimeter में measure नहीं कर सकते है, क्य क्युक्त की इसकी length जो है, वह ज्यादा है, और जब length ज्यादा होती है, तब meter इस standard unit का, meter इस standard unit का हम use करते है, तो यहाँ पर देखो बच्छो इस car की length कितनी है, 3 meter, और यहाँ पर इस suitcase की length कितनी है, 18 centimeter, इस प्रकार, जब length कम होती है, तो उससे centimeter में measure किया जाता है, और length जादा होती है कुछ सी भी चीज़ की टेबल हो चेयर हो कार हो खुछ भी हो जैसे कि वहाँ उसकी जब लेंद ज्यादा होती है तब उसे मीटर में मेजर किया जाता है यह बात आपको ध्यान में रखना है ओके डियर सुरेंट्स दें यूजिंग रूलर टुमेजर दे लेंद of small object जैसे कि small object के लेंद को मेजर करने के लिए scale का या ruler का use किया जाता है the ruler in your geometry box is 15 cm long जैसे कि आपके geometry box में जो छोटी ruler scale होती है उसकी length होती है 15 cm जैसे कि देखो बच्चो अगर आपको थिंग्स या वस्तु छोटी है और उसका अगर आप उसका map आपको लेना है length लेनी है measure करनी है तो यहाँ पर scale पर जो 0 का point होता है उससे आपको starting करने पड़ती है जैसे कि देखो बच्चो यहाँ पर एक pencil दी हुई है और उस pencil का pencil की length यहाँ पर हमें measure करनी है नापनी है तो यहाँ पर देखो pencil के first pencil का जो first point है वहाँ पर 0 जो है वह लगाया और जैसे कि देखो बच्चो य यह ending point यहाँ पर होता है 8 पर यह end हुई है मतलब यहाँ पर इस pencil की length कितनी है 18 cm long जैसे कि this pencil is 8 cm long जैसे कि इस pencil की length है 8 cm okay dear students जैसे कि यह बात आप एक बात आपको ध्यान में रखनी है जब किसी भी things की आप length measure करते हो तो आपको scale के 0 से 0 points से आपको measure करने को start करना है okay dear students then यहाँ पर एक example दिया है जैसे कि measure each object to the nearest cm and write their length in the box जैसे कि देखो बच्चो यहाँ पर नीचे दिये हुए things को आपको cm में measure करना है जैसे कि यहाँ पर एक spoon दिया है और यहाँ पर spoon को measure करने के लिए सबसे पहले से आपको एक scale लेनी पड़ेगी और उस scale का पहला point 0 से start होता है और 0 का starting point यहाँ पर हमने रख दिया और यहाँ पर ending point कहाँ पर खतम हुआ है देखो 6 पर खतम हुआ है इसका मतलब इस spoon की length कितनी है 6 cm so we will write here 6 cm okay dear students then open your workbook page number 164 and look on it जैसे कि देखो बच्चो यहाँ पर second एक instrument दिया है जिसे हम page कसकेते हैं और देखो बच्चो यहाँ पर इस चीज की हमें length को measure करना है तो यहाँ पर देखो सबसे पहले हम scale को रोकेंगे 0 point जो होता है वह यहाँ पर हमें starting point लेना है और ending यहाँ पर देखो 9 पर हो गई है मतलब इस चीज की इस things की यहाँ पर length कितनी हुई 9 cm नई सेंटीमेटर तो यहाँ पर आपको 9 यह length कितनी हुई 9 cm इस प्रकार आपको हर इक चीज की length जो है वह measure करनी है देद यहाँ पर candy दी है और उस candy की आपको यहाँ पर length measure करनी है जैसे कि starting हम 0 से करते है इसलिए यहाँ पर scale का जो पहला point है वो है यहाँ पर candy की starting point पर लगाया और यहाँ पर ending हुई है 5 उपर मतलब यहाँ पर 0 से लेकर आप count करो 0 1 2 3 4 और 5 मतलब इस candy की length कितनी है 5 cm so we will write here 5 cm okay dear students इस प्रकार आज हमने length का जो standard unit है जैसे की meter और centimeter इसका use आप को कप करना है यह इस वीडियो में देखा है और जैसे की meter का use कप करना है अगर किसी things की length अगर ज्यादा होती है तब हमें meter इस unit का use करना है और meter को small इसमें जैसे की short form में yum लिखते है और जैसे की अगर कोई things शोटा होता है यह उसकी length कम होती है तो उसे हमें centimeter में उसे हमें measure करना है और centimeter का short form है cm cm means centimeter और yam means meter इस प्रकार आपको इसको ध्यान में रखना है स्टुडेंट्स इस प्रकार आज की वीडियो में हमने measurement में centimeter का use करना है और meter इस standard unit का use करना है यह इस वीडियो में जाना है तो बच्चो यह अभी जो मैंने आपको बाते बताई यह आपको याद में रखनी है और एक बात बच्चो जैसी की एक मीटर में 100 cm मतलब 100 cm का एक मीटर होता है यह अभी बात आपको ध्यान में रखनी है अगर length कम होती है तो आपको centimeter का use करना है और अगर किसी चीज की किसी things की length अगर ज्यादा होती है तब आपको meter is standard unit का use करना है इस प्रकार यहाँ पर measuring length मतलब आपको किसी things की length जो है वह कैसे measure करनी है यह इस वीडियो में आज हमने देखा आपको सबको यहाँ समझ में आया है ना ओके दिया students Thank you